वेल्कम बैक माई यूट्यू चनल उमेश पांडे में आपका स्वागता दोस्तों जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं मैं बसंत स्क्वाइर मॉल से अपने घर की तरफ टिकल ला हूँ महयूर बिहार की तरफ जिसका डिस्टेंच है करीब 25 किलो मिटर और आज मैं आपको द दिखाता हूँ कि दिल्ली में कैसे नवकरी होती है और साम को जब छुटी होती है तो ट्रैफिक का मंजर नजारा कैसे होता है बस यही मैं आपको आज दिखाने जा रहा हूँ इसलिए यहाँ वीडियो बना रहा हूँ कि ताकि ही जो दूर दराज हमारे उत्राखंड के गा लग जाता है कितना ट्रैफिक से गुजरना पड़ता है तो वह आज मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ और वैसे भी आजकल अगर देखा जाए तो ट्रैफिक बहुत कम है पहले से उतना ट्रैफिक नहीं है तो फिर भी मैंने कहा चलो आज प्राय करते हैं और चलते हैं ट्रैफिक कितना है तो गाईज ऑफिस से करीब मैं दो किलमेटर के दूरी पे आ चुका हूँ महूँ इस समय किसंगड़ वाली रूड पे और मैं जा रहा हूँ सिदा भिकाजी कामा पलिस की तरफ और तो यहां से थोड़ से हलका फुलका जाम ट्रैफिक मिलना सुरू हो च वर्क ज्यादा कर रहे हैं अपने घर से बैठे तो पब्लिक रूड पर कमी आ रही है लेकिन फिर भी ट्रैफिक है और यह मंजर आपको आगे निजर मिलेगा जहां में आपको दिखांगे चलते हैं आगे तो गाईज यहां की भी लाइफ ऐसी है आधी जिंदगी हमारी जो है यह ट्रैफिक में ही निकल जाता है और इससे तो बढ़िया अपने गाउं उत्रा खंड में तो बहुत ही अच्छा नजारा है लेकिन क्या करें यार यहां भी आप दो रोटी कमाने के लिए आ रहे हैं तो यहां भी नौकरी करनी जरूरी है बच्चे बालनी जरूरी है आज जै यहांपर जो है हरी बद्ती मिल गई है लेकिन आज तक कभी यहां पर हरी बद्ती नहीं मिली आज पहली बार यहाँ पहरी बिती बिली मिली को लिख जब कि यहाँ पर कम से कम चार मिनट का रेट लाइट होता है सामने आप देख रहेंगे सरजने नगर का इलाका सुरू हो चुका है और उसके बाद एक फ्लाइवर आयागा फिर वहां से सब्दर जंग और आइमस होस्पिरल डिक तो नजारा में यह बता रहा था आपको कि दिली यहार ऐसी है यार दिली में नौकरी करना तो बहुत बेकार है यहां क्योंकि यहां ट्रैफिक बहुत जादा है जब घर आदमी पहुंच जाए तब समझ लो कि हाँ आदमी घर पहुंच गया बाकी यहां कोई भरोसा नहीं है किसी का क्योंकि इतना ट्रैफिक होता है आज तो ट्रैफिक नजर नहीं आया क्योंकि आज वीडियो गुना रहा है तो फिर भी लेकिन मैंने कहा चलो वीडियो उना लो और लेकिन गाई यही है कि अगर आप अपने गाउं इलाके में हो तो उसी अरिया में अगर आप जॉब देखेंगे तो तुम्हारे लिए बेटर होगा क्योंकि यारे दिल्ली साथ बेकार है यार यहां रहना आप देखी रहो तीसरी लेहर के फिर त्यारी है बड़ी से आगे हमें जो है जाम ही जाम मिलेगा और यह देख सकते है बस टेंट पर लोग बसों का इंतजार कर रहे हैं बस में जाना तो यहां फासी के शजा के बरावर है क्योंकि कब बस आएगी कब यह चड़ेंगे रुकेगी भी नहीं रुकेगी और एक तो दिल्ली में बस में कि यह नियम हो चुका है कि अगर बस फूल है तो वो रुकेगी नहीं यहां पर अगर उसमें सीट खाली होगी तभी यह बैट पाएंगे यहां पर और तभी वो रुकेगी भी यहां पर तो यह भी नियम करोना के बाद स्टार्ट हो चुका है दिल्ली के अंदर तो इसलिए मैं कह रही हूं यार की नवकली हो की अपने अपने एडिया में देखें तो सब सेफ्र होगा दिल्ली में तो जिंद्ली बहुत लंबी क्लिण है यहां पर 12th सभ कुछ सब हमारे आत्मा जानती है कि हम यहां पर क्यों चल ले मैं तो अभी तक गाउं भग जाता लेकिन मैं क्या करूं मैं अपने फैमिली के वज़े से बच्चों के वज़े रुखना पड़ रहे हैं और वैसे भी तीन चार साल के अंदर में यहां दिल्ली में रहूंगा नहीं आप द 2019 से पहले अगर आप देखते तो यहां पर पसंद कुंज से लेकर मैयूर विहार पहुंचने में साम को कम चकम धाई या तिन घंटे लग जाते हैं क्या कर रहे हैं तो यह आप करना ही पड़ रहा है ऐसा आधी जिन्देगी हमारी ट्रैफिक में गुजर गई है अब मैं बारद पॉला रोड के तरफ आ चुका हूं और आप देख रहे हैं बस यहां से स्टार्ट हो चुका है और आप देख रहे हैं नजारा और आगे भी देखते रही है भी आप तो गाइज मैं पहुंचने वाला हूँ लोधी कलोनी में थोड़ा सा यहां पर मुझे जाम नहीं मिला और वैसे भी वहां पर जहां मैं आपको बताया था पिछले तो वहां पर कम से कम मुझे आदा घंटा जाम में लग चुका था और यह आप देख सकते हैं सामने लोधी कलो तो वहां पर ट्रैफिक वाले खड़े होते हैं साम को तो इसके वज़े से वहां पर ट्रैफिक जाम अब आप देख सकते हैं यहां से स्टार्ट हो चुका है और यहां से लेकर निजाम दिन तक पहुंचने में कम से कम पौना घंटा यहां से लग जाएगा पहले तो आपको बताया था क्योंकि मेरे पास भी आजकल कोई ब्लॉग बनाने को है नहीं और मैं कहीं जानी पा रहा हूं क्योंकि ऑफिस खुल चुके हैं थोड़ा काम कुछ ज्यादा है तो इसके वेसे मैं कहीं जानी पा रहा हूं तो बीच में देखूंगा मौका लगा के तो हो स प्रेस्टिंग के जाएं तो वो भी अच्छी बात नहीं है तो जैसे ही फूर्षत मिलेगी टैम मिलेगा तो मैं जरूर जाओंगा और आप देख रहे हैं इस से मैं ट्रैफिक का हल तो ट्रैफिक भी देखते जाएं और मेरे भी बातें आप सुनते जाएं क्योंकि मैं भी आजकल थोड़ा सा बहुत परिशान हूँ यार एक तो मेरे ब्लॉक में ब्यूज नहीं बढ़ रहे हैं पता नहीं क्या बात है आप लोगों का प्यार बहुत कम मिला है इससे पहले आप लोगों का प्यार बहुत मिला था लेकिन अब मेरे जो हैं ब्यूज बहुत कम आ रहे और यहां से मैंने सौट निकाल दिया और कम से कम मैं 500 मिल्टर आगे इंसे पहुंच जाऊँगा और वहाँ पर भी अभी मैं देनाजारा आपको लिखाता हूँ कर से पहुंचने वाला हूँ और देखनाय Ay yo u a per легया यहां पर जिंदगी दाउट लगा आगर बश गए तो बस गए अगर भी शक्तिप्र में लग सकती र दुस्तरा बंदा तुर्ण आप से आकड़ने को सुरू हो जाएगा मारों मरो और मारों के लिए तैयार हो जाएगे आप देखो यहाँ पर उधर से भी ट्रेफिक जा रहा है और इधर से हम अगर देखा जाए तो हम गलत चल रहे हैं लेगिन आगे निकलने के होड के वई से तो सभी बाइक वाले जो हैं आगे से निकल जाते हैं अब आप देखि रहें मंदर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ देखिए आपको कार जा रही है और बाइक वाला उसको जड़ाशी जगोच्छी है तो आगे चल के आप देखना फिर यहो त्रेफिक थम जाएगी क्योंकि आगे ट्रेफिक वाले खड़े होंगे और एक रोड धर से निजाम उदिन चाहती है तो भी बारा पुला पर मिलती है तो जोएंट पर ट्रैफिक वाले खड़े होते हैं और वहां से एक एक करकी सिगनल देते हैं तभी जाके ट्रैफिक पर आगे निकलता है और इसलिए यहां पर जाम लगता है अब यहां से भी करते रहूँगा तो गाई जैसे रेंगते रेंगते करी मुझे आदा घंटा पौना घंटा इस बारा फुला रूर पर हो चुका है और यहां से मेरा घर मात्र केबल पंदरा क्लिमेटर की दूरी पर है तो गाई जो वहां पर जाम से निपटने के बाद जो है अब मैं सराय कारेखा पहुंच चुका हूँ और यहां भी थोड़ा सा ट्रैफिक धिमी हो चुकी है क्योंकि यहां भी थोड़ा सा साम को ट्रैफिक जादा होता है क्योंकि यहां पर सराय कालेखा में बसड़ा है ट्रैफिक है और भीड़ भी है और लोग यहां से राजिस्थान जाते हैं यहां से बसे पकड़ते हैं और एक से एक नए नेक तकनिके आप यहाँ पर देखेंगे और यहाँ से जो है अल राजिस्थान के लिए बसे मिलती है और पूरा स्राय कारखा का नजारा है और गाईज तब भी है तब भी ठीक है अगर जो आत्मी बसंद कुछ से कर बस से अगर मैं भी बहर आएगा तो वो तो कम से कम चार घंटे से पहले पहुंची नहीं पाएगा जब भाए घंटे में हम अपने बाइक वाले पहुंच रहें तो बसमा आने में आप लगा लीजिए कितना टाइम लगेगा यह है पूरा सराय काले खरका नाजारा जो पूरा बन रहा है और मैट्रो की तोड़ फोड़ की और जैसे के आप देख सकते हैं बेलकुल मेरे बाइं कि तरफ आप देखेंगे पूरा नया बन रहा है यहां पे और मैं जा रहा हूं इसमां मैयूर भिहर की तरफ और बाकी यहां से सैद मेरा काम ही कर पाएगा आगे दाके लुही का फूल देखेंगे आप बहुत अच्छा काम कर रहा है वो पूल कहते हैं कि जो कबार का दो ल लगी तो आप सब्सक्राइब जलूर करना लाइक करना और कॉमेंट करना दिल्कुल मत रहेगा और मेरी बैटरी जो है अब यहाँ पर काम करना बंद कर रही है तो फिर मिलेंगे दुसरी बीटियो के साथ तब तक के लिए तिल देन गोड़ बाई झाल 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 झाल